सो हेलो गाइस यार, तो आज की इस वीडियो के अंदर में हम जो है यहाँ पे हमारे पास में जो है thermaltake की view 51 TG snow edition ARGB cabinet आ चुकी है, जो कि हमारे सेटअप के अंदर में एक बहुत ही बड़ा अपडेट है। और इसी में हमारा जो है पूरा पीसी बिल्ड होने वाला है, फाइनल पीसी। तो ये जो cabinet है गाइस, इसका जो प्राइस है चौदह हज़ार पाँच सौ से लेके सोलह हज़ार तक आपको ये मिल सकती है। हमें जो ये पड़ी हुई है एमडी कंप्यूटर के तरफ से, जो कि हम आपको बता देते हैं एमडी कंप्यूटर का ये जो है यहाँ पे देख लो गाइस, ये कितना बड़ा एकदम ह्यूज सा बॉक्स है। इसके अंदर में एक cabinet आई थी जो कि हमने यहाँ पे निकाल ली है। तो ये बहुत बड़ा देख लो गाइस यार, मेरे मतलब कहाँ तक आ रहा है, किस लेवल तक। तो ये कुछ यहाँ पे बॉक्स को हम साइड में रखते हैं। मैं पहले ही अनबॉक्स कर चुका था क्योंकि सिंगल को यार यहाँ पे इम्पॉसिबल सा हो जाता है अनबॉक्स करना, तो इसीलिए मैंने इसको पहले ही खोल के देख लिया था। कुछ चीज़ें मैंने साइड में निकाल के रखी है, एक बार आपके लिए यहाँ पे खोलता हूँ मैं cabinet को। और ये जो cabinet है गाइस, यहाँ पे देख लो, यहाँ पे आपको जो है इसके स्पेसिफिकेशन देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि मैं स्पेसिफिकेशन यहाँ पे बताता हूँ आपको। जो कि यहाँ पे टेम्पर्ड ग्लास आने वाला है फोर एम एम का, और जो टेम्पर्ड ग्लास है टोटल थ्री टेम्पर्ड ग्लास है, ठीक है। यहाँ पे जो ए आर जी बी सिंक्रोनाइज है ये आसूस, उसके बाद में गीगाबाइट एंड एम एस आई, ये तीनों के साथ में कंपेटेबल है। चाहे आप आसूस का मदरबोर्ड यूज़ कर लो, चाहे आप गीगाबाइट का कर लो, चाहे आप एम एस आई का कर लो, जो तीनों में जो है ए आर जी बी जो कंट्रोल करने के लिए जो ए आर जी बी होती है, इसको कंट्रोल करने के लिए जो सॉफ्टवेयर आते हैं उसके सॉफ्टवेयर के साथ में cabinet जो है कंपेटेबल है, ठीक है। तो चलो यार फाइनल लुक दिखाता हूँ मैं, cabinet को एक बार बाहर निकाल लेता हूँ। अभी यार सिंगल बंदे को तो दिक्कत होने वाली है निकालने के लिए, बट एक बार मैं आपको यहाँ पे जो है इस cabinet को दिखाता हूँ निकाल के, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे अपने लिए हार्ड तो रहेगा, बट निकालता हूँ। देखो यहाँ पे लुक जो है बहुत ही अच्छा लुक है, इसको मैं पहले ही निकाल चुका था, ठीक है। बट ये जो है अभी एक बार यार कैसे निकालूँ समझ में नहीं आ रहा है, बट निकाल लेंगे गाइस अपन। अपन ने इसको एक बार जो है प्रैक्टिस कर लिया था निकालने का, इसको पता है हमें किस तरह से निकालना है। तो ये देख लो गाइस, यहाँ पे जो cabinet हमने बाहर निकाल ली है मैक्सिमम, शायद तक थोड़ा बहुत यहाँ पे कहीं पर तो भी लटक चुकी है, बट निकल जाएंगे, निकल जा मेरी जान। तो ये देख लो गाइस, इसको हम थोड़ा साइड में रखेंगे।
और ये जो है गाइस देखो इसको हमने पहले ही क्यों खोल के रखा था, क्योंकि हमें जो इसके स्पेसिफिकेशन जानने थे। तो ये एक बॉक्स है, ये जो बॉक्स है ये बॉक्स इसके अंदर में आता है गाइस। इसके अंदर में कुछ टूल है जो कि देख लो, एक ये वायर मिलती है, देन उसके बाद में ये कुछ यहाँ पे स्क्रू है एंड जिप टाइप जो होती है ना केबल मैनेजमेंट के लिए, वो यहाँ पे दे के रखी है, ठीक है। तो इस बॉक्स को साइड में रखते हैं और कुछ ये यहाँ पे पन्नी में ऐसे पैक होके आती है। और ये हमने बुलाई है गाइस एमडी कंप्यूटर के तरफ से, ठीक है। तो अगर आप लोग एमडी कंप्यूटर पे भरोसा करना चाहते हो, ठीक है, तो बिल्कुल कर सकते हो गाइस। जो भी चीज़ आपको एमडी कंप्यूटर से वगैरह बुलानी है, ठीक है, तो आप बुला सकते हो, बिल्कुल यार ट्रस्टेड है। ऐसा नहीं है कि मतलब थोड़ा डिलीवरी लेट होता है, ठीक है, मानता हूँ कि मतलब जैसे अगर आप आज आज ऑर्डर करोगे तो वन से टू वीक यहाँ पे लग जाएंगे, ठीक है। तो ये जो है कैबिनेट यहाँ पे देख लो गाइस, फ्रंट लुक इसका कैबिनेट का। फ्रंट में यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो एक पावर ऑन ऑफ की बटन दी हुई है, USB type C, then उसके बाद में USB 3.0, then उसके बाद में USB 3.0 और दो जो है USB 2.0 के पोर्ट है। माइक एंड हेडफोन जैक जो है अलग अलग दिया हुआ है। एंड यहाँ से जो है ये जो ARGB इफेक्ट आएंगे ये कंट्रोल हो जाएंगे ARGB इफेक्ट यहाँ से, ये बटन से, और ये ऑन ऑफ का, ठीक है। यहाँ से साइड लुक दिखाता हूँ गाइस आपको, देख लो साइड व्यू कैसा दिख रहा है, ठीक है। इसको जैसे अपन ऑफ ये जो घुमाएंगे नॉब को, ठीक है, तो ये कुछ डोर इस तरह से खुल जाएगा, एकदम डोर देख लो इस तरह से अलग हो जाएगा। और अगर आपको इसको निकालना है तो यहाँ से हम इसको निकाल भी सकते हैं, बट थोड़ा अभी यार मैं अकेला हूँ तो मेरे को प्रॉब्लम जा रही है। यहाँ पे एक फ़ैन है, यहाँ पे दो फ़ैन, यहाँ से आप केबल वगैरह बाहर निकाल सकते हो, यहाँ से भी केबल बाहर निकाल सकते हो। देन उसके बाद में देखो गाइस एसएसडी के दो माउंट यहाँ पे दिए। और अगर आपको यहाँ पे जो है आ, किसी किसी को क्या होता है लिक्विड कूलिंग चाहिए, ठीक है, तो जो लिक्विड कूलिंग का जो पंप आता है तो उस पंप को आप यहाँ पे जो लगा सकते हो। ये जो यहाँ पे दिया हुआ है ना, यहाँ पे आप उस पंप को सेट कर सकते हो, वो पंप यहाँ पे लग जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो है 360 mm का ये जो यहाँ पे दिया हुआ है ऊपर में 360 mm का जो है यहाँ पे लग जाएगा आपको AIO, या तो आप यहाँ पे भी लगा सकते हो 360 mm का AIO।
देन उसके बाद में गाइस यहाँ पे जो है आपका ग्राफिक्स कार्ड माउंट दिया हुआ है। इनकेस अगर आप ग्राफिक्स कार्ड लगाते हो हेवी ग्राफिक्स कार्ड, तो उसको जो है थोड़ा स्टेबल रखने के लिए यहाँ पे ये माउंट है, तो इसके ऊपर में आपके ग्राफिक्स कार्ड का जो लोड है वो हो जाएगा सेट। और आप ग्राफिक्स कार्ड को वर्टिकली लगाना चाहते हो या हॉरिजॉन्टली, वो आपके ऊपर में डिपेंड है किस तरह से आप लगाना चाहते हो। शायद मैं सही बोल रहा हूँ। चलो यार तो साइड व्यू दिखाता हूँ एक बार। ये वाला साइड व्यू भी देख लो गाइस किस तरह से है। पूरा यार वीडियो ज़रूर देख लेना गाइस, आपको थोड़ा समझ में आएगा, ठीक है। मैं जो ये नॉब थोड़े खोल लेता हूँ इधर से, दो स्क्रू जैसे हम ये निकाल लेंगे। यहाँ पे देखो गाइस ये जो है थोड़ा फिल्टर वगैरह दी हुई है। ये जो है यहाँ पे डस्ट फिल्टर लगे हुए, दो डस्ट फिल्टर है। और ये बहुत ही सही डिज़ाइन यहाँ पे देख लो, थोड़ा साइड में रख लेते इसको। तो गाइस यार यहाँ पे जो है हमें यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक एक दो दो यहाँ पे जो है एच डी डी या एस एस डी दोनों भी लगा सकते हो। मतलब हार्ड डिस्क लगा लो एक तो बड़ी वाली दो, या तो फिर इसके अंदर में आप लगा सकते हो गाइस दो एस एस डी। और ये जो है पूरा केबल देखो यहाँ पे यूएसबी टाइप सी वायरिंग दिया हुआ है। एंड यहाँ पे जो है आपको अगर कोई फ़ैन अगर आप लगाते हो A R G B extra fan, ठीक है, जैसे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे तीन फ़ैन यहाँ पे लग जाएंगे, टॉप में लग जाएंगे गाइस, और बैकग्राउंड में भी यहाँ पे फ़ैन लग सकते हैं। ये कुछ यूज़र मैनुअल दिया हुआ है। ये तो मैनुअल शायद ही अगर आप लोग में से आप में से कोई अगर पढ़ता है तो बताना यार, हमें तो यार इसका कुछ शायद तक काम नहीं है। अगर आपको आ सकती है यूज़र मैनुअल काम में तो बता देना, बाय पोस्ट कर दूंगा मैं आपके घर में बाय पोस्ट, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से देख लो सही से। अगर आप में से किसी को भी ये जो है यहाँ पे इसका वाला ये सॉकेट दिया हुआ है जो कि आपके पावर सप्लाई में लगेगा। और कुछ यार बहुत सी तारें हमें अकेले को समझ में आएंगी नहीं आएंगी पता नहीं, बट हमने बड़े बड़े यूट्यूबर्स की वीडियो देख के जो है खुद से पीसी बिल्ड करने का सोचा हुआ है, आज तक किया नहीं है। फर्स्ट पीसी बिल्ड रहेगा गाइस हमारा। और यहाँ पे साइड में एक लास्ट व्यू गाइस, ठीक है। तो पीछे में देख लो गाइस क्या क्या मिल रहा है। यहाँ से आउटलेट आएगा, ठीक है, एयर का, जो कि अगर आपका पीसी <laughs> गर्म होता है तो यहाँ से आउट हो जाएगा, ठंडी गर्म हवा यहाँ से निकलेंगी। इसको आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पे नट्स दिए हुए, आप इसको चाहे वर्टिकली हॉरिजॉन्टली जैसा लगाना चाहते हो लगा लो। और यहाँ पे देखो यहाँ पे जो आप जो है हार्ड डिस्क लगा सकते हो, ठीक है। इसको निकाल लो गाइस और इसमें आप हार्ड डिस्क फिक्स कर सकते हो, या तो हार्ड डिस्क फिक्स कर लो या फिर आप इसमें एसएसडी भी फिक्स कर सकते हो, ठीक है। ये जो होल्स दिए हुए हैं ना, देखो यहाँ पे जो है एक दो तीन चार, अगर इस पे अगर आप फिट करते हो तो एसएसडी फिट हो जाएंगी, और अगर आपको बड़ी वाली हार्ड डिस्क करना है फिट तो ये भी हो जाएगी गाइस, ठीक है। और एकदम इजी टू यूज़ है यार, एकदम सिंपल तरीके से ये यहाँ पे बैठ भी जाएगा। चलो हम एक बार ट्राई करते हैं। ये देखो एक और ऐसे ये दो, और इसको लगाना भी एकदम सिंपल है। ऐसे करके गाइस यहाँ पे जो है आप फिक्स कर सकते हो, ठीक है। तो फाइनल यहाँ पे जो है हमारा जो है काम है यार, बहुत ही अच्छे तरीके से हम पीसी बिल्ड करने की सोच रहे हैं और ख़ुद से इसलिए कर रहे हैं ना गाइस बिल्ड, ताकि थोड़ा एक्सपीरियंस आ जाए कि किस तरह से हो पाता है, हमसे फाइनल <laughs> बन पाता है नहीं बन पाता है। तो अपने को खुद को एक बार एक्सपीरियंस लेना था। वैसे हमें पीसी बिल्ड के बारे में नॉलेज तो नहीं है, बट जितनी भी नॉलेज है गाइस आपके साथ में भी शेयर करेंगे। और किस तरह से बनता है इसका फाइनल लुक, वो लुक भी आपको हमारे जो पीसी सेटअप, जो गेमिंग का चैनल है हमारा, इस चैनल पे ही पूरा का पूरा पीसी सेटअप भी दिखेगा, किस तरह से फाइनल सेटअप बनेगा। और जिस दिन हम इस पीसी बिल्ड करेंगे उसकी भी वीडियो आएंगे गाइस। और अगर आप लोगों ने हमारी blue Yeti gaming chair and हमारे मोबाइल की आसूस आर ओ जी फाइव एंड जो भी हम unboxing डाल रहे हैं, ठीक है, मॉनिटर जो हमने मॉनिटर की भी unboxing डाली हुई है, तो एक बार देख लेना गाइस। यहाँ पे ए आई ओ वगैरह लगता है, ठीक है। ये देखो यहाँ पे लग जाएगा ए आई ओ, यहाँ पे मदरबोर्ड ए टी एक्स मदरबोर्ड यहाँ पे फिट हो जाएगा। तो मदरबोर्ड लगाएंगे हम यहाँ पे, यहाँ पे ए आई ओ लगेंगे, यहाँ पे थ्री, थ्री फैन लगाएंगे, एक दो तीन, यहाँ पे लगाएंगे गाइस, इसको रिमूव करके यहाँ पे थ्री, थ्री फैन लगेंगे, और यहाँ पे लगेगा हमारा ग्राफिक्स कार्ड। तो काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है गाइस कैबिनेट की। हो सके तो यार एक बार इस कैबिनेट को कंसीडर करना। चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये आपके जाएंगे, बट यहाँ पे जो एक कैबिनेट अगर आप लेना चाहते हो गाइस, ठीक है, तो इस कैबिनेट को बिल्कुल यार कंसीडर करना, मैं यार रिकमेंडेड करता हूँ आपको। और यार बिंदास आप जो है ना, देखो अमेज़ोन से तो आप मंगाते हो, बट मैं चाहूँगा कि आप ना एक बार एम डी कंप्यूटर से मंगा के देखो। जो मेरा एक्सपीरियंस था एम डी कंप्यूटर से बहुत ही अच्छा है, और आप लोग देख सकते हो मैंने जो है आपको दिखाया भी है। पैकिंग काफ़ी अच्छी आती है एम डी कंप्यूटर से, कोई दिक्कत नहीं है पैकिंग में वगैरह। आप बिल्कुल यार विदाउट कोई भी टेंशन लिए मंगा सकते हो।
फाइनल लुक दिखाएंगे गाइस हम, एक बार देख लो लास्ट टाइम। तो चलो गाइस यार, तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। कैबिनेट के अंदर में खर्चा हो चुका है, गेमिंग सेटअप अपडेट होने वाला है, स्ट्रीमिंग में हम जो है अपडेट लाएंगे, बड़े-बड़े अपडेट, और हो सके तो जल्दी ही हम जो है हमारे सेटअप पे स्ट्रीम करना शुरू करने वाले। बस हमें चाहिए आप लोगों का सपोर्ट। अगर आपका सपोर्ट मिलता है गाइस, ठीक है, आपके सपोर्ट से सारी चीज़ें यहाँ पे हम बिल्ड करने वाले हैं, ठीक है। कैबिनेट से लेके बड़े से बड़े लेवल में जो भी यूट्यूबर है उन तक पहुँचने की हम कोशिश करेंगे गाइस जल्दी ही। एंड अगर आप लोग महाराष्ट्र से हो तो प्लीज़ यार दिल से बोलता हूँ, सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना गाइस। मराठी आहे तर सबस्क्राईब करायला विसरू नका चॅनलला। चला मित्रांनो, भेटूया नेक्स्ट व्हिडिओमध्ये। Thank you video बघण्यासाठी, भेटूया।